Hello everyone, welcome और welcome back. Rishi Sunak जो कि पहले हिंदू और इंडियन ओरिजिन के पीएम हैं UK के, और काफ़ी ज़्यादा प्राउड था india भी, और बेसिकली इनको कंग्रेचुलेशंस आ रहे थे, दुनिया भर के लीडर्स इनकी विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहे थे। अब इन्होंने आते ही एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है, एक बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी है suella braverman को वापस अपनी गवर्नमेंट में लाकर उनको वापस होम सेक्रेटरी बनाकर। ये पूरी न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे, but before that please make sure you are subscribe to the channel and please like and share this video. अगर आप किसी को suella braverman का नहीं पता है, मैंने एक वीडियो बनाई है इनके बारे में जब इन्होंने india के अगेंस्ट बातें बोली थी। पूरी अगर आपको वीडियो देखनी है मैं उसका लिंक या तो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी या फिर आई बटन में डाल दूंगी, आप देख लेना। बाकी मैं फिर भी आपको बता देती हूँ, ये liz truss सरकार की वही मिनिस्टर हैं जिन्होंने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर कमेंट्स करे थे और ये बोला था कि ये एग्रीमेंट अगर india और UK के बीच होता है तो UK के लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग india से फिर माइग्रेट होकर के UK में जाएंगे और इंडियंस वो लोग हैं जो कि ओवर स्टे करते हैं अपने वीज़ाज़ को। ये बेसिकली इमिग्रेशन को लेके काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं और ये चाहती हैं जो भी लोग अपने वीज़ा के एक्सपायर होने के बाद UK में रुक रहे हैं उनको वापस उनकी कंट्री में भेज दिया जाए as soon as possible. Even उन्होंने ये भी बोला था कि जो अभी दंगे हुए थे UK में इंडियंस और पाकिस्तान के बीच, उन्हों इन्होंने इंडियंस को ही उस चीज़ का जिम्मेदार भी ठहराया था। एंड एक और बात जो इन्होंने बोली थी वो ये बोली थी कि she is very very proud of British empire, और ब्रिटिश एम्पायर ने किसी भी कंट्री को रूल करके उनके लोगों को एक्सप्लॉइट नहीं करा है, बल्कि वहाँ के लोगों को काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाई हैं। अब इनके ऐसे कमेंट सुनकर ऑफ कोर्स इंडियंस जो लोग थे वो इन पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा थे। इवन यहाँ तक भी रिपोर्ट्स आई थी कि फ्री ट्रेड अग्रीमेंट अब india और UK के बीच होगा ही नहीं, क्योंकि india जो था काफ़ी नाराज़ था इनसे। जो मोदी जी हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर, वो भी UK नहीं जाएंगे any time soon because of these remarks, और इसी वजह से फिर liz truss सरकार से इनको निकाला गया था, इनको फोर्स करा गया था कि आप अपना इस्तीफा दें, क्योंकि एक ऐसे मिनिस्टर जो कि एक फ्रेंडली कंट्री पर ऐसे कमेंट्स करके उनके रिलेशंस को जेपर्डाइज कर सकता है, उनको सरकार में रखना खतरे से खाली नहीं है, इसलिए इनको फोर्स करा गया था कि आप रिजाइन करो। अब जैसा कि आपको suella braverman के बारे में थोड़ा सा पता चल गया है, अब हम बात कर लेते हैं india और UK के जो ट्रेड है उसके बारे में। आप देखोगे 2005 से लेकर 2022 तक का ये ग्राफ है, किस कदर से जो ट्रेड है बिटवीन india एंड UK वो बढ़ा है। तो अगर हमारे बीच फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हो जाता है, ये जो आंकड़ा है वो और ज़्यादा जाएगा और बेसिकली दोनों कंट्रीज़ को उस चीज़ से फ़ायदा होगा। UK आपको पता है, UK अभी बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस झेल रहा है और उसको काफ़ी ज़्यादा नीड है कि उसके यहाँ कंपनीज आए, इन्वेस्टमेंट आए, और इसीलिए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने के लिए UK और india दोनों काफ़ी करीब थे।
before Suella Braverman made those comments. Rishi Sunak जिनकी अभी तक बहुत ज़्यादा तारीफ हो रही थी, उनको ही criticism झेलना पड़ा suella braverman को गवर्नमेंट में वापस लाकर। देखो, suella braverman ने ये बोला था कि मुझसे एक ईमेल गलती से सेंड हो गया पर्सनल आईडी से, जो कि होना नहीं चाहिए था, ये एक टेक्निकल ब्रीच था और इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मैं अब रिज़ाइन कर दूँ क्योंकि मैंने बहुत बड़ी मिस्टेक करी है जो कि नहीं होनी चाहिए थी एक मिनिस्टर से। लेकिन ऐसा बोला जा रहा है कि सुएला और सुनाक इन दोनों की ये बेसिकली प्लान था कि liz truss को एक आखिरी धक्का लगे, उनको लगे कि हाँ वो अपनी सरकार नहीं बचा पाएंगी और वो खुद से फिर रिज़ाइन कर दे अपनी पोस्ट से और उसके बाद सुनाक पीएम बन जाए, ऐसा बोला जा रहा है। इसके अभी कोई प्रूफ सामने नहीं आए हैं। बाकी क्योंकि liz truss बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी उस टाइम, बहुत ज़्यादा प्रेशर में थी, उनकी सरकार में एक, एक के बाद एक मिनिस्टर छोड़ के जा रहे थे, दूसरा उनका इकोनॉमी उनसे संभल नहीं रही थी, हर अपोजिशन से उनके ऊपर प्रेशर आ रहा था, तो ऐसे में सुएला का उनकी जो गवर्नमेंट है उसको छोड़ जाना, रिज़ाइन कर देना अगेन उनके लिए एक धक्का था, जिसके बाद कि उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। So this is highly likely कि ऐसा हो, ये जो रिपोर्ट्स हैं, ये जो रूमर्स हैं, ये सही भी हो सकते हैं। बाकी Rishi Sunak ने अपने डिसीजन को डिफेंड करते हुए ये बोला है कि जो होम सेक्रेटरी है उनसे एक गलती हो गई थी और अब उन्होंने उस चीज़ को रिकग्नाइज कर लिया है और उन्होंने अपनी गलती को मान भी लिया है और आगे ऐसा कुछ नहीं होगा, we will make sure of that, इसीलिए उनको अपॉइंट कर लिया गया है। लेकिन ये सब जस्टिफिकेशन ऑफ कोर्स सिर्फ अपोजिशन के लिए नहीं, ये जस्टिफिकेशन किसी भी जो बाकी जैसे india है, india के ऊपर वो रिमार्क्स हुए थे, india के लिए ये जो जस्टिफिकेशन है ये काफ़ी नहीं होगा। इवन india छोड़ो, इवन जो UK के भी लोग हैं वो इस डिसीजन से बिल्कुल भी खुश नहीं है। जो लेबर पार्टी है उन्होंने ये बोला है कि एक सीरियस कंसर्न रेज होता है suella braverman की अपॉइंटमेंट से, क्योंकि ये एक थ्रेट है to the protection of our national security. क्यों? अगेन जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, एक ऐसी फ्रेंडली कंट्री जिसके साथ की ट्रेड डील आपकी अच्छी चलती है और अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता है तो दोनों कंट्रीज़ को काफ़ी फ़ायदा होगा, उनके ऊपर ऐसे कमेंट्स करना यानी कि जो रिलेशंस हैं उनको जेपर्डाइज करना होता है और ऐसे मिनिस्टर को दोबारा अपॉइंट कर लेना india के साथ रिलेशंस को खतरे में डालने का एक और स्टेप है। अब एफटीए होना था दिवाली तक, दिवाली चली गई है, एफटीए हमारे बीच साइन नहीं हुआ है UK और india के बीच। लेकिन जब liz truss की सरकार गई और सुनाक की सरकार आई तो ऐसा लगा कि शायद अब we are very close to the FTA deal, लेकिन सुनाक के इस डिसीजन के बाद india काफ़ी अपसेट हुआ है और इवन ये तक बोला जा रहा है कि ये जो डील है this is bigger than Braverman, ठीक है, तो ये आगे होगी नहीं होगी कुछ नहीं कह सकते। अलग बात है, सुएला ने उसके बाद अपनी स्टोरी को कवर अप करने के लिए काफ़ी कुछ कहा है, इवन ये तक बोला है कि india हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट है and we are looking forward to the deal and all that. अब देखो, ब्रेवरमन खुद भी इमिग्रेशन के अगेंस्ट है, दूसरा Rishi Sunak भी उनके इस चीज़ को अपलोड करते हैं कि हाँ इमिग्रेशन के खिलाफ वो हैं, इसलिए मुझे उनका ये डिसीजन काफ़ी अच्छा लगता है, ये मिनिस्टर एक तरीके से अच्छी डायरेक्शन में काम करती हैं। इसीलिए बोला जा रहा है Rishi Sunak भी काफ़ी हद तक इमिग्रेशन के अगेंस्ट है और वो india का जो इमिग्रेशन है उसको रोकने की ही कोशिश करेंगे। बट आफ्टर दिस डिसीजन उन्होंने जो अपॉइंट करा है suella braverman को, ये बोला जा रहा है कि Rishi Sunak की जो सरकार है वो भी अभी स्टेबिलिटी की ओर नहीं बढ़ेगी, क्योंकि अगेन india एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्टनर है टू UK. तो Rishi Sunak का ये डिसीजन india और UK दोनों को ही काफ़ी धक्का लगा है इससे। इवन UK के काफ़ी ज़्यादा लोग इस चीज़ के अगेंस्ट हैं। तो ये बोला जा रहा है कि एनी टाइम सून ऐसा भी हो सकता है कि UK में फिर से तख्ता पलट हो, UK में फिर से सरकार गिर जाए और कोई और पीएम बने। बाकी अभी हम इस पे कोई कमेंट नहीं कर सकते। This is yet to see, but I will keep you updated and this was the news for you guys. I hope you loved it. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel, and I will see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.